तो भैया ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके पास एक मोबाइल है, मोबाइल में इंटरनेट है और पैसे कमाने की इच्छा है। और अगर आपके पास तीसरी चीज़ नहीं है यानी कि पैसे कमाने की इच्छा, तो आप इस वीडियो को छोड़ के जा सकते हैं, किसी और काम में अपना समय नष्ट कर सकते हैं। और अगर आप इन तीनों चीज़ों के मालिक हैं तो आपकी एक इच्छा आज पूरी होने वाली है, जो कि लगभग सभी की इच्छा होती है, वो है पैसा। देखिए, पैसा कमाने के लिए आपको कुछ ना कुछ तो करना होता है, फ्री में तो आपका पैसा आ नहीं जाता है, थोड़ा बहुत तो दिमाग चलाना पड़ता है, थोड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो अगर आप थोड़ी बहुत मेहनत करने के लिए तैयार हैं, रेडी हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखिए। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइए। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना है, ये आपसे मेरा विशेष अनुरोध है। तो भैया, भीड़ भरी इस दुनिया में बहुत सारे तरीके हैं पैसे कमाने के। जब से कोरोना गया है अपने पीछे इतने सारे तरीके छोड़ के गया है पैसे कमाने के, जिसकी कोई हद नहीं है। आपको आज यूट्यूब पे हर कोई बताने को मिल जाएगा कि पैसे कैसे कमाते हैं, हजारों तरीके पैसे कमाने के बताएगा, लेकिन अगर आपका किसी एक में भी मन लग गया तो आप पैसे कमा सकते हैं। उन्हीं हजारों तरीकों में से मैं आज आपको एक तरीका बताने वाला हूं जिसका नाम है रीसेलिंग बिजनेस। लास्ट में जो बिजनेस है ये केवल नाम का है, बिजनेस का मतलब ये नहीं है कि आपको कोई पैसा लगाना है। सबसे पहले आपको बता दूं कि ये जो रीसेलिंग बिजनेस होता है इसमें ना तो कोई आपका इन्वेस्टमेंट होता है, ना किसी आपको स्किल की जरूरत पड़ती है और ना ही इसमें कोई हार्ड वर्क आपको करना होता है। तो भाई अगर ये तीनों चीजें नहीं करना है तो क्या करना है, यही क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा। तो इसके लिए आपको वीडियो को पूरा देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। चलिए कहानी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने बोला था आपके पास तीन चीजें होना चाहिए, मोबाइल, इंटरनेट और पैसे कमाने की इच्छा। एक चौथी चीज और होनी चाहिए जो कि है हंड्रेड कॉन्टैक्ट्स। हंड्रेड कॉन्टैक्ट्स मतलब कि आपके मोबाइल में ऑलरेडी होंगे, इसलिए मैंने शुरू में बोले नहीं। सौ से ज़्यादा ही आजकल सबके मोबाइल में नंबर होते हैं, लेकिन आपको उन नंबरों में से सौ ऐसे कॉन्टैक्ट छांटना है जो कि ऑनलाइन शॉपिंग करते हों। यानी कि हमें ऐसे व्हाट्सअप नंबर या फिर फेसबुक पे आपके फ्रेंड ऐसे चाहिए जो कि ऑनलाइन शॉपिंग करते हों। यानी कि आपको कम से कम हंड्रेड ऑडियंस चाहिए, ज़्यादा हो तो बहुत अच्छी बात है, आप ज़्यादा पैसे कमा सकते हैं। लेकिन अगर सौ लोग भी हैं जो कि ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं और आपके कनेक्ट में हैं, चाहे वो व्हाट्सअप से हो, टेलीग्राम से हो या फिर फेसबुक से हो, इंस्टाग्राम से हो, कहीं से भी हो, आपके कॉन्टैक्ट जो है सौ होना चाहिए कम से कम, तो आप डेली के 500-600 रुपए बड़े आसानी से कमा सकते हैं। अगर इससे ज़्यादा कॉन्टैक्ट हैं, हज़ारों कॉन्टैक्ट हैं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप हज़ारों रुपए दिन के छाप सकते हैं। अब आपको क्या करना है, किसी भी रीसेलिंग एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट पर अपना अकाउंट बनाना है। अब ये रीसेलिंग एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट क्या होती है, तो सबसे पहले इन्हीं को समझ लीजिए।
रीसेलिंग वेबसाइट या एप्लीकेशन का काम क्या होता है कि ये जो है अपने पास ऐसे कस्टमर रखते हैं जो कि इनके प्रोडक्ट रीसेल करवाएं, यानी कि किसी दूसरे को बिकवाना है, आपको नहीं खरीदना है। किस तरह से बिकवाना है, मान लीजिए आपका कोई फ्रेंड है, उसको कोई टी शर्ट की ज़रूरत है, तो आपने कुछ टी शर्ट की फ़ोटो भेज दी, उसको जो भी पसंद आया उसके लिए ऑर्डर कर दिया। तो किस तरह से प्रोसेस होती है सारी बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले समझ लीजिए, एग्जाम्पल के लिए मीशो ऐसी सर्विस देता है, Glowroad ऐसी सर्विस देता है, इसके अलावा ईबे शॉप 101 बहुत सारी ऐसी वेबसाइट हैं जो कि रीसेलिंग की सुविधा देता है। लेकिन मैंने मीशो का लिंक डिस्क्रिप्शन में देके रखा है, अगर आपको अकाउंट बनाना है तो आप मीशो पर अकाउंट बना सकते हैं। मीशो एप्लीकेशन का लिंक इसलिए दिया है क्योंकि इस एप्लीकेशन के अंदर 100 मिलियन प्लस कस्टमर हैं, यानी कि मीशो एक बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है रीसेलिंग बिजनेस करने के लिए। तो आपको क्या करना है कि मीशो पर अकाउंट बना लेना है, सब कुछ ऐड कर देना है, अकाउंट नंबर वगैरह सब कुछ ऐड कर देना है, जिससे आपके पैसे आसानी से आ सकें। अब आपको क्या करना है कि मीशो एप्लीकेशन पे चले जाना है, वहां पर कोई सी भी कैटेगरी के प्रोडक्ट आपको सिलेक्ट करना है जो भी अच्छे हों और लोगों को पसंद आए। वो कुछ भी हो सकता है, टी शर्ट हो सकता है, साड़ी हो सकता है, या फिर शूज हो सकते हैं, या फिर किचन के सामान हो सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। वो आपकी चॉइस है। आपको ढूंढना है कि सबसे अच्छे प्रोडक्ट कौन से हैं और आपके कस्टमर्स जो आपकी ऑडियंस है, 100 लोग हैं, उनको कौन से प्रोडक्ट पसंद आएंगे। अब आपको कुछ प्रोडक्ट सेलेक्ट करके जो 100 लोगों की लिस्ट थी उन लोगों को सेंड कर देना है। अब कैसे आप सेंड करेंगे वो कोई मैटर नहीं करता है। आप व्हाट्सअप से सेंड करें, फेसबुक से करें, इंस्टाग्राम से करें, टेलीग्राम से करें, कुछ भी करें, लेकिन उनको शेयर कर देना है। उन तक वो प्रोडक्ट का फ़ोटो पहुंच जाना चाहिए। जैसे ही आप वो प्रोडक्ट का फ़ोटो पहुंचाएंगे, वो लोग प्रोडक्ट को देखेंगे और उस पर रिएक्शन देंगे। अब मान लीजिए 100 में से 20 लोगों ने उस प्रोडक्ट के बारे में पूछा और वो प्रोडक्ट लेना चाहते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है कि जो उस प्रोडक्ट का रेट है, एक्चुअल रेट है, उसमें आपको अपना मार्जिन प्लस कर देना है। अब मान लीजिए वो प्रोडक्ट एक हज़ार रुपये का है और आपको सौ रुपये उसमें मार्जिन ऐड करना है, तो ग्यारह सौ रुपये टोटल वैल्यू आप उस कस्टमर को बता सकते हैं कि भाई ये जो प्रोडक्ट है वो ग्यारह सौ रुपये का है। अब इस ग्यारह सौ की जगह आप बारह सौ बता सकते हैं, तेरह सौ बता सकते हैं, जैसा कस्टमर मान जाए आप वैसा उसको रेट बता सकते हैं, उस प्रोडक्ट के बारे में बता सकते हैं। जैसे ही आपकी डील हो जाए आपको उसका एड्रेस ले लेना है और उस प्रोडक्ट को उसी के नाम से जो है ऑर्डर कर देना है मीशो पर आके। जब आप ऑर्डर करेंगे तो मीशो में ऑर्डर सेक्शन में एक ऑप्शन मिलेगा कि जो पैकेट पर है, बिल पर है, कितने रुपए का बिल छापना है। आपने कस्टमर को ग्यारह सौ रुपये बताया तो आप उसमें ग्यारह सौ डाल देंगे तो जो उसके पास बिल पहुंचेगा वो ग्यारह सौ रुपये का पहुंचेगा, लेकिन उसमें हज़ार रुपये जो है सेलर का होगा, सौ रुपये आपका होगा। तो सेलर का हज़ार रुपये उसके पास चला जाएगा और सौ रुपये आपके अकाउंट में आ जाएगा। अब देखिए, हर प्रोडक्ट हज़ार रुपये का नहीं हो सकता, कोई डेढ़ हज़ार रुपये का होगा, कोई दो हज़ार का होगा, कोई पाँच सौ रुपये का होगा, कोई दो सौ रुपये का होगा। तो हम एक एवरेज मान लेते हैं कि छः सौ रुपये का वो प्रोडक्ट है। और ऐसे ही आपने बीस ऑर्डर दिन में ले लिए, क्योंकि बीस लोग इंटरेस्टेड थे तो बीस ऑर्डर आपने ले लिए और छः सौ रुपये में मान लो आपने साठ रुपये मार्जिन ऐड कर दिया, तो बीस इंटू साठ करेंगे तो बारह सौ रुपये दिन होता है। अब मान लीजिए कि बीस ऑर्डर आप नहीं ले पाते हैं तो हम दस ही मान लेते हैं, तब भी आप छः सौ रुपये दिन बड़े आराम से कमा सकते हैं। तो इस तरह से पूरा रीसेलिंग बिजनेस होता है। सिंपल सा तरीका है, आपको कुछ नहीं करना है, बस प्रोडक्ट शेयर करना है, लोगों का जो भी रिएक्शन आता है उसके हिसाब से ऑर्डर करना है और पैसे कमाना है। अगर ये ऑर्डर बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो आप बहुत ज़्यादा पैसे कमाएंगे। मैंने इससे बहुत सारे पैसे कमाए हैं और आज भी टाइम मिलने पर ये चीज़ें कभी-कभी करता हूँ। तो जिसको कहानी समझ में आई हो वो वीडियो को लाइक कर दें और जिसको समझ में नहीं आई हो वो कमेंट में अपनी समस्या ज़रूर बताएं। वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।